आप सभी को जय मसी की, दबाइबल पुष्ण में आपका स्वागत है, हमारा आज का वचन है विवस्था विवरण की पुस्तत 22 वाथ्याय वचन 1 से 12 तू अपने भाई के गाय बैल या भेडबकरी को भटकी हुई देखकर अंदेखी न करना, उसको अवश्य उसके पास पहुचा देना, पर तू यदि तेरा वह भाई निकट न रहता हो, या तू उससे न जानता हो, तो उस पशु को अपने घर के भीतर ले आना, और जब तक तेरा वह भाई उसको न ढूंडे, तब तक वह तेरे पास रहे, और जब वह उसे ढूंडे, तब उसको दे देना, और उसकी गधे या वस्तर के विशे, बरन उसकी कोई वस्तु क्यों न हो, जो उससे खो गई हो, और तुझको मिले, उसके विशे में भी ऐसा ही करना, तू देखी अंदेखी न करना, तो अपने भाई की गधे या बैल को मार्ग पर गिरा हुआ देखकर अंदेखी न करना, उसके उठाने में अवश्य उसकी सहायता करना, कोई स्त्री पुरुष का पहरावा न पहने, और न कोई पुरुष स्त्री का पहरावा पहने, क्योंकि ऐसे कामों के सब करने वाले तेरे परमेश्य यहुआ के दिरश्टी में घ्रणित है यो दिव्रक्ष या भूमी पर तेरे सामने मार्ग में किसे चिडिया का घोसला मिले चाहे उसमें बच्चे हो चाहे अंडे और उन बच्चों या अंडों पर उनकी मा बैठी हुई हो तो घर बनाए तब उसकी छट पर आड के लिए मुंडेर बनाना ऐसा नहों कि कोई छट पर से गिर पड़े और तू अपने घराने पर खून का दोश लगाए अपनी दाख की बारी में दो प्रकार के बीज न बोना ऐसा नहों कि उसकी सारी उपज अर्था तेरा बोया हुआ बीज और दाख की बारी की उपज दोनों अपवित्र ठहरे बैल और गधा दोनों संग जोद कर हल न चलाना उन और सनी की मिलावट से बना हुआ वस्र न पहनना अपने ओढ़ने के चारों और की कोर पर जालर लगाया करना